नमस्कार साथियों, मैं हूं आपकी अपनी प्राची अधिकारी। दोस्तों, एक वीडियो नजर आया जिसमें बजरंग दल के कार्यकर्ता जो थे, एक भाई साहब एक शादी को रुकवा रहे थे। उनका दावा था कि सत्रह साल की नाबालिग लड़की और एक चालीस इकचालीस साल के लड़की से उम्र में तेईस साल बड़े आदमी से, मध्य आयु मतलब एक मिडिल एज आदमी से उस बच्ची का विवाह कराया जा रहा था, जिसका करियर बनाने का या अपने कार्य क्षेत्र में कुछ करने का पढ़ लिख के वो आयु में लड़की थी बच्ची, जिसके खेलने कूदने के दिन थे। उस लड़की के साथ एक मध्य आयु का व्यक्ति जो कि अन्य धर्म से यानी कि मुसलमान था, और उसकी ये नहीं कि गुपचुप तरीके से शादी हो रही हो, धूम धड़ाके से हिंदू मोहल्ले के अंदर, हिंदू देश में, राजधानी दिल्ली में, हरी एनक्लेव, अमन अमन विहार, दया गार्डन जो रोड है वहां पर ये शादी, राठौर तेल वाली जो रोड, वहां ये शादी बाकायदा टेंट लगा के हो रही थी। और बेशर्मी की इंतहा देखिए कि चारों ओर हिंदू लोगों के घर थे और पूरी राजधानी क्या पूरे देश में बीस या तीस प्रतिशत मुसलमान माने जाते हैं। और मनमानी देखिए कि हम कुछ भी करेंगे। और वहां पर एक अधेड़ उम्र की आंटी थी, जिनको मैं स्वयं आंटी बोल रही हूँ, वो पचास पचपन साल की आंटी थी। इस चालीस साल के आदमी से तो मैं ही शादी ना करूं, इतना बड़ा उससे इस लड़की की शादी कर रहे थे। आप ये बताइए, इतनी छोटी लड़की की शादी कर रहे थे। किस तरह के हम वातावरण में अब जी रहे हैं, किस तरह के माहौल में हम जी रहे हैं। क्या हमें ये देखना पड़ेगा कि एक अन्य धर्म का आदमी, वो भी ऐसे शांतिप्रिय समुदाय का जिसके लोग बहुत ही बोको हराम से लेकर आईसिस में मश, मशहूर हैं और वो भारत को एक खुरासान का पार्ट बनाना चाहते हैं, जल्दी से जल्दी यहाँ आबादी फैलाकर, वो सब जानते हुए भी, रोज उनके बारे में पढ़ते हुए भी कि क्या हो रहा है क्या नहीं हो रहा है। देखिए कितने योजनाबद्ध तरीके से काम होता है। अगर आप यहीं पर कमेंट में भी देखेंगे तो ये लोग कमेंट में आते हैं और कुछ ये चाहे पाकिस्तान के हो कहीं के भी हो, उनका योजनाबद्ध तरीका होता है। ये अच्छी बात हो या बुरी बात हो, अगर बात आयशा की हो तो बहुत बढ़िया जी, अच्छा बोला है, बढ़िया बात है। लेकिन अगर जहां बात किसी हिंदू बेटी की होती है तो वहां इनकी फिलॉसफी झाड़ने लग जाते हैं और ये कहने लग जाते हैं ऐसे हिंदू मुस्लिम मत करो। लेकिन जो सच्चाई है, ये हिंदू मुस्लिम करा होता तो शायद छप्पन कंट्रीज की जगह 65 कंट्रीज वो हिंदुओं के पास वापस रहती, जो हमारा अखंड भारत था, तोड़ तोड़ के लिया है इन्होंने, तोड़ तोड़ के। तो ये जो यहाँ रह गए हैं ये वो लोग हैं जो सलवार के दम, तलवार के दम पर सलवार खोल कर जो बने हैं ना, ये वो लोग हैं। क्योंकि इनके, इनको तो राजा दाहिर ने भी बड़ी बहुत कुछ करा था इनके लिए और अपनी जान भी उस मोहम्मद की बच्चों को बचाने के लिए दे दी थी। लेकिन इन्हीं लोगों ने जो सलवार के सलवार खोल के जो बने, ये जो नकली वाले हैं, ये जो दो नंबरी हैं, ये जो भारत में बैठे हैं, ये इस तरह का काम कर रहे हैं कि ये जैसे आप मुंह खोलेंगे सच्चाई बोलेंगे, हिंदू मुसलमान मत करो। अभी मैं एक किस्सा, इस किस्से पे जाऊं उससे पहले ही बता देती हूँ। अभी कुछ दिनों पहले आपने देखा था कि बुरखा पहनाकर एक लड़की को किडनैप करा गया। आपने उस लड़के को ऊपर से नीचे तक देखा होगा, आपको वो लड़का कौन लगा? क्योंकि जिस जो हमारी तफ्तीश निकली उसमें जिस जो लड़की राहुल का नाम ले रही थी वो नाम क्यों लिया गया? बाद में वो नाम आया कि मुझे तो राहुल ले गया था और राहुल के साथ मैं पेपर्स देने गई थी। पेपर देने राहुल बुरखा पहना के तो ले जाएगा नहीं। अच्छा ठीक है, मान लीजिए वो राहुल ही था, लेकिन क्या लड़की के बाप से दोस्ती कर कर, ये सच्चाई नहीं है कि आगरा से मेरठ, मेरठ, मेरठ से आगरा आया हुआ था मेहताब राणा और छह बच्चों का बाप था और पहले ना जाने कितनी शादियां कर चुका था। इस लड़की को जो तेरह चौदह साल की थी, बाप से दोस्ती करने के बाद, वहां किराए में कमरा लेने के बाद इसको वापस ले गया अपने साथ भगा के, और उसकी बीवी और उसकी जो दो भाभियां थी, एक भाई की दो बीवियां, उन्होंने इसकी मदद करी थी। तब तो पूरा थाना, पूरे लोग उसमें थे, हवालात में थे, उस बात की कोई जिक्र नहीं कर रहा है। दो बार तो तीन बार तो अपहरण पहले कर चुका था। इस बार अगर लड़की ने जान छुड़ाने के लिए उससे पढ़ाई के लिए किसी और से मदद मांगी भी, तो पुराने पाप तो नहीं छुप जाते ना, जो यहाँ पर आके कमेंट में आके लिखते रहते हो। पहले सच्चाई तो जान लिया करो। वो जो तीन बार का पहले वाला अपहरण है वो तो नहीं छुप जाता कि लड़की के बाप से दोस्ती करी, होटल में काम पाया, होटल में काम करने के बाद आगरा के होटल में मेरठ से आया, आगरा के होटल में जॉब करी, वहां लड़की के बाप से दोस्ती करी, फिर वहीं पर मोहल्ले में घर ले लिया और लड़की को बहला फुसला के अपने साथ भगा के ले गया था। तो भगा के ले गया होगा तो आरतू तो करी नहीं होगी, उसका शोषण ही करा होगा। वो भी ऐसे चालीस इकचालीस पैंतालीस साल का था। तो तुम लोगों को शर्म तो आती नहीं है, यहाँ पर सफाई देने के लिए आ जाते हो। तो भले ही वो इस बार इस बार जो उसने वजह बताई वो ये वजह बताई कि मैं पेपर देने के लिए गई, मुझे पापा पेपर देने दे रहे थे। उसकी जिंदगी इस तरह की कैसे हुई, उस पर इतना शक उसके माँ बाप क्यों करने लगे? क्योंकि जब तक वो सत्रह साल की हुई, तीन बार तक तो वो भगा चुका था। तीन बार उसने क्या उसकी पूजा तो करी नहीं होगी, घर में ले जाके बलात्कार ही करा होगा। क्योंकि एक एक नाबालिग लड़की से संबंध बनाना हम इस्लामिक नहीं है ना ये इस्लामिक राष्ट्र है, हमारा देश कॉन्स्टिट्यूशन से चलता है और ये संविधान से चलता है। यहाँ पर और देशों की तरह और जो सभ्य देश है उनकी तरह सत्रह साल अठारह साल से छोटी लड़की के साथ संभोग करना या उसको बहला फुसला के सेक्स करना रेप में ही आता है, पॉस्को एक्ट लगता है। उस आदमी को तो पॉस्को एक्ट के थ्रू अंदर कर देना चाहिए था। क्या पता उसके भी माँ बाप को जैसे ये ये अमन विहार में हुआ है ऐसे ही डरा धमका के रखा हो। और अब मैं इस मुद्दे पर आती हूँ, तो इसलिए दोबारा अपनी बकवास यहाँ पर मेरे चैनल पर आके करना मत, नहीं पसंद आता तो गेट आउट हो जाओ।
और मेरा ये चैनल हिंदुओं के लिए है, मैं अपने सनातनी भाइयों के लिए बनाती हूँ चैनल। और रही बात, मैं मेरे जिन सनातनी भाइयों को एक गलतफहमी थी कि मैं आयशा के लिए रो रही थी, मैं आयशा के लिए एज अ लड़की रो रही थी, लेकिन जो इनके कर्म है वैसे भी अगर जिंदा रहती तो छह बच्चे पैदा वैसे ही करती, हमारे उसके छह बच्चे भी वही हमारे भारत में किसी ना किसी हिंदू को मार रहे होते। तो जिसका जो है वो अपने आप है, चाहे किसी को अच्छा लगे या बुरा लगे। मैं एज अ लड़की रोई कि किसी लड़की के साथ गलत नहीं होना चाहिए, लेकिन मेरे कहने से क्या होता, जिंदा भी रहती तो छह शादियां उसका पति और कर सकता था, तो उसमें क्या है, अच्छा है उसको मुक्ति मिल गई, ठीक है ना। जय श्री राम। और आगे से मेरे फालतू मेरे से बकवास मत करना, मेरा चैनल शुद्ध मेरे सनातनियों के लिए है। तुम्हें पसंद आता है आए, नहीं आता भाड़ में जाओ, मुझे मेरे हिंदुओं से मतलब है, मुझे और किसी से मतलब नहीं है। और हाँ, मैं हिंदुओं के लिए बात करती हूँ, मैं अपने समुदाय के लिए बात करती हूँ, क्योंकि मेरे समुदाय के लिए बात करने के लिए अन्य कोई व्यक्ति नहीं है। सारे लोग तो तुम्हारी तीमारदारी में हो जाते हैं। या अमन विहार की लड़की के लिए कोई बोल रहा है, वो मुल्ली पीछे से बोल रही है हाँ मैं कांग्रेस की ब्लॉक अध्यक्ष हूं। मतलब तुझे शर्म नहीं आ रही आंटी, तू इतनी छोटी लड़की की, एक नाबालिग लड़की की शादी करा रही है, और मैं भी एक वकील की लड़की हूं, मुझे बता दो कैसे तुम शादी करा रही हो। हिंदू रीति रिवाज से शादी क्यों कर रहे हैं पता है आपको? अब एक नई चाल सुनो, एक वो 81 जो उसकी डेट ऑफ बर्थ लिखी है, जो इतना बड़ा आदमी है, 81 उसकी डेट ऑफ बर्थ है, वो 81 भी उसकी सही है या नहीं है? और मुझे तो इसमें एक चाल और लग रही है, ये जितने रोहिया मुसलमान आए हैं ना पुराने रोहिया पाकिस्तानी जो गायब हो जाते हैं, अभी आपको कुछ दिनों पहले का एक किस्सा मालूम होगा, एक लड़की देवी देवताओं को गाली देती थी, वो इम्ज-, पाकिस्तानी क्रिकेटर इंजमामुल हक की भांजी या भतीजी पाई गई, और 10 साल पहले वो रोहियाओं के साथ भारत आई थी, पाकिस्तान से बांग्लादेश, बांग्लादेश से भारत, ठीक है ना। तो हमारे भारत में आके वो हमारी देवी देवताओं को गाली दे रही थी, इतनी गंदी गंदी, इतनी गंदी गंदी, जैसे चकला रोड की, जीबी रोड की प्रोस्टिट्यूट भी इतनी गंदी गालियां नहीं देती, उतनी गंदी वो गालियां दे रही थी। और ये जो बात करते हैं कि आप, एक आदमी ने यहाँ लिखा था मुझे कि आप, आप, आप सनातन को नहीं जानती। सनातन को मैं बहुत अच्छी तरह से जानती हूँ, तू होता कौन है मुझे सनातन बताने वाला? सनातन में क्या ये लिखा है कि भजन कीर्तन करते रहो? जो सनातन तुम ये बना बता बता के लोगों का सूतिया काटते हो ना, ये सूतिया काटना बंद कर दो, क्योंकि हिंदू इतने मूर्ख नहीं है। गाली की जबान समझोगे गाली दूंगी, और गोलू की जबान समझोगे तो वही मिलेगा तुमको। तुम हो ही इसी लायक, तुम वो हो जो अब जो बाइडन ने इनडायरेक्टली कह दिया था ना, जो ट्रंप कह के गया था कि ढूंढो और एग्जीक्यूट करो, वो वाला हाल होगा किसी दिन तुम्हारा। ढूंढ ढूंढ के लोग तुम्हें निकालेंगे पूरी दुनिया में। एक तो जो पूरी दुनिया में जिहाद करते फिरते हो ना, किसी दिन लोग भी कहेंगे, अन्य सारे मिलके कहेंगे कि एक समुदाय जो सबके पीछे पड़ा है, इसकी वजह से जो सबको तकलीफ हो रही है, क्यों ना हम सब मिलके एक को ठिकाने लगाएं और सही कर दें इसको। तो तब तुम अपना हाल समझ लेना। जो ब्रेंटन भैया ने करा था ना न्यूजीलैंड में, ढाई ढाई पबजी खेला था, वो पबजी हो जाएगा किसी दिन। और किसी गलतफहमी में मत रहना, मैं तुम्हारे लिए नहीं बोलती हूँ, मैं अपने यहाँ पर हिंदुओं के लिए बोलती हूँ। आयशा के लिए मैं इसलिए बोली क्योंकि जो एज अ गर्ल, एक लड़की के उसमें बोली। और थोड़ा मेरा मूड अपना भी खराब था, लेकिन ये मत समझना मैं सनातन को सबसे ऊपर रखती हूँ। मेरे लिए पर्सनल व्यक्तिगत लाइफ अब कुछ नहीं है, मेरे लिए व्यक्तिगत लाइफ अब कुछ रही नहीं है, मेरे लिए व्यक्तिगत लाइफ है तुम, मेरे सनातनी। और यहाँ पर जो आते हैं जिहादी टट्टू, वो अब वो यहाँ से चले जाएं, मुझे उनसे कोई मतलब नहीं है। जो मेरे सनातन की बुराई करता है, जैसे तुम कहते हो ना मेरे मेरा इस्लाम मेरा ईमान है, वैसे ही मेरा सनातन मेरा सब कुछ है, ये समझ लेना। और ये तुम्हारी जो बकवासें हैं, जो ये ये जो करते हो ना, तकरीरें देते हो मस्जिदों में, ये सुन सुन के मेरे कान पक चुके हैं। जो लौंडी फौंडी भगा के ले जाओ, छह छह बच्चे पैदा करो, कानों से सुना है, कानों से। और इस बात में ना मैं झूठ बोलती हूँ। और मुझे बोल रहे थे किस बॉय की तरह आप न्यूज़ बना रही है, फेक न्यूज़। सुनो, मैं किसी की कॉपी नहीं करती हूँ, जो करता होगा मुझे कॉपी करता होगा। और दूसरी बात, वो भी मेरा हिंदू लड़का है, ठीक है ना, उसकी बुराई वो चाहे अच्छा हो या बुरा हो, अगर मुझे साथ देना होगा मैं उसका दूंगी। तुम ही से सीखी हूँ, मोमिन मोमिन का साथ दो करते हो ना अच्छाई बुराई में, दस लोग आके एक एडवोकेटिंग करते हो, एक बचाने लग जाते हो। इसलिए जहां पर अगर किसी से मेरा मनमुटाव भी हुआ या किसी से मेरी बातचीत बंद भी हुई, लेकिन अगर उसकी बात करोगे जिसकी बात तुम कह रहे थे कि तुम उसकी तरह, उस बॉय की तरह झूठी खबरें फैला रही हो, मैं झूठी खबरें कभी नहीं फैलाती, बात के तथ्य पे जाती हूँ। मैंने सारी चीजें देखी, और जो सफाई तुम कह रहे थे सफाई आई है, वो तुम्हारा मुल्ला ही एक न्यूज एंकर वही बता रहा था ना, चैनल में तो नहीं बताया। और दूसरी बात, वो लड़की ने किस किस दबाव में बोला, क्योंकि जो कपड़े और जो ढंग है वो पूरा ही मेहताब से मिलता है, शक्ल थोड़ी ना चेंज हो जाती है। राहुल की तो वो शक्ल ही नहीं थी, राहुल का तो मैंने देख लिया शक्ल कैसी है, मेरे जो जर्नलिस्ट दोस्त हैं उन्होंने दिखाया मुझे, राहुल तो वैसा लगता ही नहीं, वो तो मेहताब ही था जो किडनैप कर रहा था बुर्का पहना के। और वो जो बात कही लड़की ने, वो इसलिए कही होगी उसके बाप को डरा धमका दिया होगा। हाँ, वो पेपर देने वहां आई होगी, दवाई लेने, वो दवाई लेने लेते वक्त राहुल क्यों किडनैप करेगा उसे? अगर उसे जाना होगा वो चुपचाप चली जाती राहुल के साथ। वो राहुल का भी नाम उसने क्यों लिया ऊपर वाला जाने। और उससे हो सकता है वो राहुल उसके राहुल के साथ जब पीछा छुड़ा के गई हो कि इससे मेहताब से मेरा पीछा छूट जाएगा, तो ये वहां उसे किडनैप करने चला गया। जब तुम्हारा वही कोई तुम्हारा मुल्ला ही वो बता रहे हैं ना आ, उसके बारे में, ये जो ये जो सफाई आई है, ये जो चीजें बता रहे हैं, वो जो पुलिस बता रही है, पुलिस कुछ और ही बता रही है, पुलिस जो वो बता रही है जो लड़की ने बताया है। अब लड़की ने किस दबाव में बताया है? ऐसे तो तुम कितने दबाव में लड़कियों को डाल के क्या क्या उनसे बुलवा लेते हो। वो याद है ना रिंकू कुमारी का, वो एक और तो लेटर लिखती थी कि मम्मी मैं कुछ बोल नहीं सकती, मैं इनके सामने कुछ बोल नहीं सकती। और उसको बोला जाता था, वहां पर दाढ़ी वाले मुसलमान बोलते थे कि अगर तुमने अपने माँ बाप के सामने गई और कुछ कहा, और या अदालत में तुमने ऐसा कहा, जबकि अदालत भी उनका, कोर्ट भी उनका, इस्लामिक कोर्ट उनका, वो तो जो चाहे खिलवा दे, तो उन्होंने कहा था हम तुझे जान से मार देंगे। तो क्या पता ये लड़की से क्या खिलवाए। अब देखो ये जरा इसको तो देखो, ये सत्रह साल की लड़की नंदिनी वकील की बेटी हूँ ना, उसका अगर उस, उस, ऐसी शादी मान्य नहीं होती। इस्लाम में शादी जब तक लड़की मुसलमान ना बने जायज़ नहीं होती, तो जब शादी जायज़ नहीं होगी तो उसका हलाला करवाने के लिए ले जा रहा है। और दूसरी बात, फिर अगर स्पेशल एक्ट में शादी नहीं हो रही है, वहां घर पे ना वो आर्य समाज में शादी हो रही है, लड़का धर्म परिवर्तन नहीं कर रहा, ऐसा कौन सा प्यार है भैया कि सारा प्यार यही होता है और लड़की का ही धर्म परिवर्तन होगा। फिर तीसरी बात ये, तुम एक बात बता दो मुझे कि लड़की का धर्म परिवर्तन तुमने करवाया तो क्यों करवाया? वो तो सत्रह साल की है, सत्रह साल की लड़की की शादी जायज़ ही नहीं है। एसडीएम के सामने अगर कोई लड़की बालिग भी होती है तो धर्म परिवर्तन होता भी है तो एसडीएम की मंजूरी लेनी पड़ती है, वो उसे सर्टिफाइड करता है, फिर जाके शादी होती है और फिर स्पेशल मैरिज एक्ट में उसको रजिस्टर्ड किया जाता है। मतलब ये जो इक्यासी उसकी डेट ऑफ बर्थ लिखी है, ये भी मुझे डाउट है कि जिस तरह से उसकी शक्ल है, वैसे तो लड़के कभी कभी पता ही नहीं चलता, लड़कियों को स्ट्रेस ज़्यादा होता है, लड़कियां ही ज़्यादा बड़ी लगने लग जाती, कभी बड़ी कभी छोटी। दुख हो कैसे ही, हमारा एग्जाम्पल देख लीजिए, जिस दिन दुख होता है या किसी दिन डिप्रेशन होता है उस दिन लकीरें आने लग जाती हैं, जिस दिन अच्छी तरह से सोते हैं उस दिन हमारा चेहरा अच्छा हो जाता है। तो यही लड़के और लड़कियों में फ़र्क होता है। बहरहाल मैं इस बात में वापस आती हूँ, तो इस लड़की का किस तरह से शादी होती है और इक्यासी जो डेट ऑफ बर्थ है वो भी सही है या नहीं, क्योंकि ये लोग तो भैया आधार कार्ड और ये सब दिल्ली में तो उनका बटी रहा है, कैसे भी बनवा लेते हैं। और क्या पता उसकी पहले से छह सात बीवियां और कितने सारे बच्चे हो। मेहताब जो छोटी लड़की को, तेरह साल की लड़की, अब देखिए ये छोटी छोटी लड़कियों को इसलिए भगा रहे हैं क्योंकि छोटी लड़कियों को अकल नहीं होती, बड़ी लड़कियां तो फिर भी समझदार हैं, छोटी लड़कियों को फिर एक बार उनके नंगे फोटोज वगैरह निकाल के उनको कैसा ब्लैकमेल करते होंगे ये आप समझ सकते हैं। तो इनसे भाइयों दूरी बनाइए, और अगर वहां पर शादी हो रही है मोहल्ले में तो वो आपकी बेटी के साथ भी हो सकता है। देखिए पहले तो हिंदू मोहल्ले में आते थे, वहां बसते थे, वहां लोगों को डराते थे। अब हिंदू मोहल्ले में जहां कोई भी नहीं है वहां पर भी आ रहे हैं, वहां पर भी अपनी घुसपैठ कर रहे हैं। और वो इतनी बेशरम आंटी, ओल्ड लेडी, वो बुजुर्ग महिला जिसकी उम्र पचास साठ साल लग रही है, वो कह रही है हाँ मैं कांग्रेस वाली हूँ, तुम बीजेपी वाले हो, ऐसे ऐसे बकवास कर रही है। अरे हमारी लड़की चाहे कांग्रेस वाले की हो या बीजेपी वाले की हो, उससे क्या फर्क पड़ता है? वो लड़की हिंदू है, हमारी हिंदू लड़की सनातन धर्मी क्यों वो करेगी? कल को अगर उसने बुरखा पहनने से या इस्लाम को फॉलो करने से मना कर दिया, तुम तो उसको सूटकेस में बंद कर दोगे। और एक बात और, ये गल्फ में बेची जाती हैं, जब इनका काम निकल जाता है गल्फ में भी बेच देते हैं। एक लड़की किसी आ, को मिली थी, उसके ऊपर मैं वीडियो बनाऊंगी अपना दूसरा, वो आप ज़रूर देखिएगा, उसके बारे में जो गल्फ में आपको लड़कियां दिखती हैं उनके बारे में वीडियो बनाऊंगी। बहरहाल भाइयों, जो पुलिस है वो भी बहुत देर से पहुंची, आप सतर्क हो जाइए। अब इसका समाधान ये है कि कहीं पर भी कोई हिंदू लड़की की शादी हो रही होती है एज अ सामाजिक, जैसे ये इस्लामिक देशों में मॉरल पुलिसिंग करते हैं, चाहे आपको कोई कुछ बोले, पता करवाइए किसकी शादी किसके साथ हो रही है, और थोड़ा सा भी भनक लगती है तो उसको रिपोर्ट करिए, वहां पर अपने लोगों को बुलाइए, लाइव करिए, अपने लोगों को बुलाइए। अगर कोई मरता है मर जाए, लेकिन हमें सनातन के लिए अपना बलिदान अगर देना पड़े तो दें, लेकिन अपने राष्ट्र को बिकने मत दीजिए। क्योंकि आज ये एक लड़की का मामला नहीं है, उस लड़की से जो छह जिहादी वो पैदा करने का जोर डालेगा, अगर मान लो लड़की बांझ निकली, कुछ निकली, तो उसको सेक्सुअल स्लेव ना जाने घर में उसके कितना लोग इस्तेमाल करेंगे, या उसने अपने शौहर से कह दिया कि तू दूसरी बीवी मत ला, या हो सकता है वही चौथी चार पांचवी हो, क्योंकि ये जिस हिसाब से इसने 81 करी है, ये भी 10 साल कम करी होगी साले ने। ये जो इनके हाल बड़े बुरे होते हैं, क्योंकि वो जो बुढ़िया दिख रही है, जो उसकी बहन बनने का या किसी का नाटक करी, वो उसकी दलाल थी, उसने पैसे दिलवाए होंगे, या कोई ये हिंदू कोई बीमार होगा, इसलिए आपका कोई हिंदू बीमार वगैरह होता है तो चंदा करके उसकी तीमारदारी करवाया करो, क्योंकि ऐसे लोग घुस जाते हैं जिनके घर में बेटियां होती हैं ना, वहाँ ये घुस जाते हैं, वहाँ मदद करने का नाटक करते हैं, फिर दबाव डालते हैं शादी का। इसलिए इनकी हर चाल से वाकिफ रहो। पहले तो ये अच्छे होते नहीं और फिर अच्छे होने का दिखावा करते हैं, और हर जैसे कहते हैं ना, एक थमी हुई जो लहर होती है वो आने वाले तूफान की एक साजिश होती है, वैसे ही एक मुसलमान का अच्छा होना हिंदू के लिए ये कहीं ना कहीं ढका हुआ होता है। जैसे न्यूयॉर्क में एक मेरा दोस्त था, वो कहता था कि हमारे साथ एक पाकिस्तानी मुस्लिम आता था और उसने बाद में उसकी चाचा की बेटी को भगाने की कोशिश करी, उनके बीच में गोलियां चली, क्योंकि वहाँ पर तो ये गोलियां वोलियां चलाती हैं, तो वो, वो डोगरा थे, कश्मीरी थे, तो उन्होंने गोलियां चलवाई, ठीक है। उसके बाद पुलिस वुलिस केस हुआ, वो लड़की को बाद में अकल आ गई, वो वापस आ गई क्योंकि वो अमेरिका था। लेकिन ये इस तरह से करते हैं। और ये क्या करते हैं, पहले आपके साथ विदेशों में बहुत अच्छे रहते हैं, विदेशों में मिल बांट के रहते हैं, हम एशियन हैं, एशियन हैं, लेकिन जब आपसे अलग होते हैं या आपसे दुश्मनी पालते हैं तो क्या करते हैं, जैसे कोकीन का पैकेट या किसी चीज़ का पैकेट आपके घरों में डाल जाते हैं, समझे। तो इनसे सतर्क हो जाओ, इनकी दोस्ती अच्छी नहीं, इनसे दुश्मनी भले ही कर लो, समझे। दुश्मनी निपटाई जा सकती है, लेकिन दोस्ती में जो कर देते हैं ना तुम्हारे घर की बेटियों के साथ, और जो मोहल्ले के धिक्कार है उन लोगों को जो टेंट लगवा के वहां पर, वो टेंट वाला भी हिंदू होगा, वो खाना बनाने वाला भी हिंदू होगा, वो, वो जो बनवा रहे, चलो बाप की मजबूरी है या कुछ मजबूरी है, उसने अपनी बेच दिया या पैसों में वो बिक गया, अरे तुम तो थे, तुम्हारी क्या समाज की बेटी नहीं है वो, धिक्कार है तुम पे। भला हो उस भाई का जो वहां पर आ गया, अपनी जान पे खेल कर उसने लड़की की जिंदगी बचाई। वो लड़की क्या पता किस दबाव में उसकी नंगी फोटो खींची हो, उसको सेक्स कर दिया हो, उसके साथ कुछ ऐसा कर दिया हो कि लड़की को लग रहा हार्मोन होते हैं भैया, जब लड़कियां छोटी होती हैं, लड़के छोटे होते हैं, दाढ़ी मूछें आ रही होती हैं, वैसे लड़कियां बड़ी हो रही होती हैं, उनको हार्मोन होते हैं, उनको लगता है यही मेरा हीरो है, यही मेरा सब कुछ है। उसके बाद जब कुछ दिनों के बाद ज़िंदगी की हकीकत पता चलती है, तब तक इतनी देर हो जाती है कि वो पीछे पलट के देख नहीं सकती। इसलिए अपनी घर की बच्चियों पे ध्यान दीजिए, उनके साथ बातें करिए। अगर वो बातें नहीं कर रही, कुछ और बिहेवियर कर रही है, तो देखिए उनके दोस्त कौन हैं, किसके साथ जा रही है। और मैं माओ से भी निवेदन करती हूँ, चूल्हा चौखा बाद में करना, अपनी बेटी को संभालिए, आपने पैदा करा है उसको, और तुम्हारी बहन अगर है वो, या बहन नहीं भी है, मोहल्ले की लड़की है, सनातन की लड़की है, तुम अगर घर में खाली बैठे हो और कोई महिला उसकी मम्मी बीमार है, आप खाली बैठी हैं, तो देखिए उसको, आपकी बहन है, आपकी बेटी है, उसके साथ होगा, कल को तुम्हारे साथ होगा, धीरे धीरे सबके साथ होगा। भारत को बचा लीजिए, भारत को बचा लीजिए। गरीब हो अमीर हो, एक भी बेटी कहीं और न जाए, या तो मर जाए, इस मिट्टी में मिल जाए, लेकिन देश का नुकसान करके, सनातन का नुकसान करके अपनी और सीमाओं को हम अब गवा नहीं सकते। जय जय श्री राम, हर हर महादेव, माँ काली आपको अपनी शक्ति प्रदान करें, जिससे हर पुरुष, पुरुष और महिला में पुरुषार्थ आए और वो अपने सनातन के रण के युद्ध में, धर्म युद्ध में लड़ सकें, साहस पा सकें। क्योंकि आधी लड़ाई जब आप साहसी हो जाएंगे तो ही आप जीत जाएंगे। जब तक आप में पौरुष और स-, और, और ये, ये हिम्मत और ये जज्बा अंदर से नहीं होगा, तब तक आपके हाथ में तलवार हो या ए के फोर्टी सेवन, आप लड़ नहीं सकते। जिहादी लड़ता है कोकीन और अफीम से, उसको कोकीन और अफीम और ड्रग्स सुंघाए जाते हैं, लेकिन हिंदू केवल लड़ता है साहस से, शौर्यता से। अगर हिंदू के पास, हिंदू सनातनी यानी कि उसमें सिख बौद्ध भी आते हैं, जैन पारसी सब लोग आते हैं, यजीदीज भी, अगर हमारे पास शौर्य है और जब मन में हमने विजय पाली, हमने सोच लिया कि लड़ रहे हैं विजय के लिए, इट और बट नहीं होता, रण में सिर्फ विजय पानी ही पानी है, इसलिए रण में उतरा जाता है। हम विजय पाएंगे या नहीं ये सोच के लड़ोगे तो हार जाओगे। एक व्यक्ति भी अगर हिम्मती है और अपनी बुद्धि का प्रयोग करता है और कहता है मैं साम दाम दंड भेद से युद्ध लड़ूंगा या युद्ध जीतूंगा, तो अपनी बॉडी को ब्लास्ट करके भी जीत सकता है। अगर बात आ रही है धर्म की, मैं ये नहीं कह रही उनकी तरफ फिदायीन बन जाओ, लेकिन जब हमारे भारत को बचाने की बात है, जब सनातन को बचाने की बात है, जिस हद तक जाना पड़े जाइए। एक मरा तो क्या हुआ, जीवित कई हजार, समझे? ये याद रखिए। जय जय श्री राम, हर हर महादेव।